युवा स्केच आर्टिस्ट का घिटोरनी इलाके में घिटोरनी दिल से NGO के द्वारा किया गया सम्मानित। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं घिटोरनी इलाके की, चाहे देश के प्रधानमंत्री हों या आपको बता दें आरएसएस के मोहन भागवत या गृह मंत्री अमित शाह, इन सभी लोगों की कई स्केच जो है इन युवा आर्टिस्ट के द्वारा तैयार करी गई है। और ख़ास तौर पर बात यह है कि ये युवा आर्टिस्ट पेपर तो है ही, साथ ही अंडे के ऊपर और पुरानी किताबों के पेज के ऊपर भी स्केच आर्ट करते हैं। जी हाँ, अलग अलग तरीके से इन्होंने कई सेलिब्रिटी और कई राजनेताओं के स्केच को बनाया है। तस्वीरों में आप देखिए किस तरीके से अंडे पे हो या पुरानी किताब के पेज हों, उन पर ये स्केच आर्ट करते हैं ये युवा आर्टिस्ट, जिनका कि सम्मान आज किया गया घिटोरनी इलाके में घिटोरनी दिल से NGO के द्वारा। और इस तरीके के टैलेंट को लाया गया NGO के माध्यम से सामने कि गांव का नाम तो हो ही हो, साथ ही और युवाओं को प्रेरणा भी मिले। और यहाँ पर NGO के द्वारा ये भी है कि जो लोग अगर जुड़ना चाहते हैं, स्केच आर्ट बनाना चाहते हैं, तो उनको यहाँ पर निःशुल्क सिखाया भी जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो स्केच है वो यहाँ पर बना भी रहे हैं। चाहे अगर इस स्केच आर्टिस्ट की बात की जाए, देखिए आप किस तरीके से जो किताब का पुराना पेज है उसके ऊपर, चाहे अंडे के ऊपर, और जिस तरीके से लगातार जो किसान आंदोलन चल रहा है उसको ध्यान में रखते हुए भी यहाँ पर किसानों का समर्थन भी किया गया, यहाँ पर वो भी दर्शाया गया है। क्योंकि अगर ये लोग वहाँ पर, इनका क्योंकि कहना था कि अगर हम वहाँ नहीं भी जा सकते हैं तो हम अपने माध्यम से इसी तरीके से स्केच बनाकर हम किसानों का समर्थन कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए उसके बाद NGO की तरफ से जो लोग हैं उनका स्वागत भी किया गया और उनको एक सहयोग राशि भी दी गई।
तेजपाल जी जी, तेजपाल लोहिया जी, आज आपने किसको सम्मानित किया और क्यों?
लोहिया, तेजपाल लोहिया। हम्म हम्म, ये बेटी ने पेंटिंग बनाई है, बहुत अच्छी मेहनत कर रही है और ये बेटा भी जो ना, दोनों की अच्छी पेंटिंग है, इसलिए हमने इनको सम्मानित किया।
जी जी। जी जी जी। ये क्या दोनों बच्चे आपके गांव के रहने वाले हैं?
गांव के रहने वाले।
कितनी गर्व की बात है कि आपके गांव में कि इस तरह का आर्टिस्ट हैं।
हाँ जी, बहुत अच्छा लगा हमको। हाँ जी, हाँ जी।
क्या चाहते हैं इनके उज्जवल भविष्य के लिए आगे आप लोग क्या करना चाहते
भगवान इनको अच्छी उम्र दे, अच्छी पेंटिंग और भी सुधार के बनाइए, जब भी अच्छा लगे।
हैं? जी जी। आप चाहते हैं कि ये नेशनल और इंटरनेशनल के भी स्टेज पर जाएं ये?
बने जाएं जाएं, इनकी मेहनत इनको कम दे, इसीलिए इनके साथ है जी हम सब।
जी जी। आप लोगों का किस तरह का सहयोग रहेगा इनको? जी जी।
हाँ, हर चीज़ से इनके साथ रहेंगे, इनको मनोबल बढ़ेगा और बच्चे और भी निकलेंगे।
जी। जी जी।
जैसे ये कर रहे हैं ना, इनके साथ और भी बच्चे आएंगे कोई निकल कर।
हम्म। जी ठीक। नाम बता दो अपना।
मेरा नाम निशा है।
निशा, आज आपने पेंटिंग बना रही थी, किस तरह का पेंटिंग आप बनाती हो और कब से बना रही हो?
मैं चार पाँच सालों से बनाती हूँ। पेंटिंग मैं चार पाँच सालों से बनाती हूँ, स्केचिंग भी करती हूँ और अभी फ़िलहाल मैं कॉलेज ऑफ आर्ट की स्टूडेंट हूँ और पे स्केचिंग मतलब पंजाबी सिंगर और सेलिब्रिटी वगैरह के स्केचेस करती हूँ मैं।
हम्म, किस तरह का आप अभी आपने मैंने देखा कि आप जो वेस्टेज पेपर हैं उस पर आप बना रही थी, तो वो
अभी फ़िलहाल हम्म हम्म रिसाइकल मतलब मेरी जो वेस्टेज बुक वगैरह होती है उन्हीं को मैं मतलब यूज़ में लाती हूँ, पेंटिंग बनाती हूँ, क्योंकि शीट भी ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि पेड़ से ही होता है, नेचर बाय नेचर का भी ख्याल रखना होता है इसीलिए।
जी जी। अच्छा, आप जो पेंटिंग बनाती हो वेस्टेज पे, कितना समय लगता है आपको बनाने में?
हम्म। वो तो मन के हिसाब से होता है, जब ज़्यादा मन होता है तो जल्दी बन जाती है और एक दो दिन लगता है।
हम्म।
अगर पेंटिंग करती हूँ, स्केचिंग में मेरा एक दिन में हो जाता है।
अच्छा, आप जो आप पेंटिंग कर रही थी, आप किसानों के ऊपर बना रही थी, तो ये क्या है, क्या किसानों के बिल जो जो वहाँ पर धरने पर बैठे हुए हैं उनका क्या आप समर्थन कर रही हो, और कर रही हो तो कैसे कर रही हो?
हाँ, किसान। हाँ जी। पेंटिंग के द्वारा ही कर रहे हैं क्योंकि वहाँ तो जा नहीं सकते, अब कोरोना की भी सिचुएशन वगैरह है तो इसीलिए।
ठीक है, बता दो अपना।
नाम अमिताभ गुजर।
अमिताभ जी, आज आपको सम्मानित किया गया, किस लिए सम्मानित किया और किसने सम्मानित किया?
सबसे पहले तो मैं आपका और भाई कमल लोहिया का कि ये अपने NGO घिटोरनी दिल से की तरफ से समाज में इतना ज़्यादा कार्य कर रहे हैं और घिटोरनी गांव को आगे बढ़ा रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो इन्होंने सम्मानित इसलिए किया क्योंकि हमने आज किसानों के लिए कुछ स्केच बनाए थे।
हम्म,
मैंने अंडे पे बनाया था और एक अभी बहन थी उन्होंने अपने वेस्टेज पेपर पे बनाया था, तो इसलिए वो उन्होंने मुझको सम्मानित किया।
हम्म। आप पिछले कब से ये पेंटिंग कर रहे हैं, स्केचिंग कर रहे हैं आप?
पिछले लगभग तीन या चार सालों से लगा हुआ हूँ मैं इसी चीज़ में।
जी जी।
हाँ।
आपने इसकी कहीं से कोई पढ़ाई की है या खुद जुनून था आपको इस चीज़ का?
नहीं सर, बचपन से ही शौक़ था, बस जुनून तो होता ही है हर चीज़ के लिए थोड़ा थोड़ा।
हम्म, हम्म, हम्म,
वही है कि लगते लगते अब बहुत ज़्यादा अब इंटरेस्ट इतना हो चुका है कि पढ़ने का मन नहीं करता, लगता है कि बस पेंटिंग ही करते रहे और कुछ मन ही नहीं करता।
जी जी।
अच्छा, नेताओं के साथ साथ आपने कई सेलिब्रिटी की पेंटिंग भी बनाई।
जी मैं सर गुलशन ग्रोवर जी से मिला था, उनको देख के आया था। दिव्या दत्ता जी मैम से मिला था, उनको दिया था। और महिमा चौधरी मैम उनको दिया था। और लगभग बहुत सेलिब्रिटी है। वैसे मैं पेड वर्क करता हूँ, पर लेकिन जैसे ही मौका मिलता है मुझे तो मैं सेलिब्रिटी को देता हूँ, उनको बहुत ज़्यादा खुशी होती है और हमें भी मिलती है सर, जब उनसे हम मिलते हैं उनको देते हैं।
अच्छा, मिशन क्या है आपका आगे का?
मिशन सर मेरा तो ये है कि मैं सबसे ज़्यादा पहले तो अमिताभ बच्चन जी से मिलना चाहता हूँ और नरेंद्र मोदी जी से।
अच्छा, जी जी। उनको आप ये अपना पेंटिंग बना के उनको देना चाहते हैं?
हाँ, उनको स्केच गिफ्ट देना चाहता हूँ मैं उनको।
अच्छा, क्या लोगों को आप लोग सिखा भी रहे हैं, आप सिखाते भी हैं?
लोगों को सर अभी तो कोई मतलब इतने लोग मिल नहीं पाए हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ घिटोरनी NGO भाई कमल लोहिया की तरफ से है जो NGO, उनकी अगर वो अपने NGO में और बच्चों को जोड़ते हैं जैसे तो उनको सिखाया जाएगा और ज़रूर सिखाया, फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाया जाएगा।
अच्छा।
बता दो अपना।
मेरा नाम निशा है।
निशा, आज आपने पेंटिंग बना रही थी, किस तरह के पेंटिंग आप बनाती हो और कब से बना रही हो?
मैं चार पाँच सालों से बनाती हूँ। पेंटिंग मैं चार पाँच सालों से बनाती हूँ, स्केचिंग भी करती हूँ और अभी फ़िलहाल मैं कॉलेज ऑफ आर्ट की स्टूडेंट हूँ और पे स्केचिंग मतलब पंजाबी सिंगर और सेलिब्रिटी वगैरह के स्केचेस करती हूँ मैं।
हम्म,
अभी फ़िलहाल
किस तरह का आप अभी आपने मैंने देखा कि आप जो वेस्टेज पेपर हैं उस पर आप बना रही थी तो वो
हम्म हम्म रिसाइकल मतलब मेरी जो वेस्टेज बुक वगैरह होती है उन्हीं को मैं मतलब यूज़ में लाती हूँ, पेंटिंग बनाती हूँ, क्योंकि शीट भी ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि पेड़ से ही होता है, नेचर बाय नेचर का भी ख्याल रखना होता है इसीलिए।
जी जी। अच्छा, आप जो पेंटिंग बनाती हो वेस्टेज पे कितना समय लगता है आपको बनाने में?
हम्म। वो तो मन के हिसाब से होता है, जब ज़्यादा मन होता है तो जल्दी बन जाती है और एक दो दिन लगता है।
हम्म।
अगर पेंटिंग करती हूँ, स्केचिंग में मेरा एक दिन में हो जाता है।
अच्छा, आप जो आप पेंटिंग कर रही थी आप किसानों के ऊपर बना रही थी, तो ये क्या है, क्या किसानों के बिल जो जो वहाँ पर धरने पर बैठे हुए हैं उनका क्या आप समर्थन कर रही हो और कर रही हो तो कैसे कर रही हो?
हाँ, किसान। हाँ जी। पेंटिंग के द्वारा ही कर रहे हैं क्योंकि वहाँ तो जा नहीं सकते, अब कोरोना की भी सिचुएशन वगैरह है तो इसीलिए।
ठीक है, नाम बता दीजिए अपना।
मेरा नाम कमल लोहिया है।
जी, आप किस संस्था से जुड़े हुए हैं? आज आपने बच्चों को ये सम्मानित किया, क्यों किया? क्या?
जी, मैं अपने कुछ भाइयों के साथ मिलकर ये घिटोरनी दिल से एक NGO चलाता हूँ घिटोरनी के अंदर। और वो कहते हैं कि कोयला की खान में ही हीरा मिलता है। और ये दोनों जो एक ये मेरी बहन है, ये बेटा है, जो इतना अच्छा ये लोग जो है प्रतिभा हमारे गांव में छिपी हुई थी, इसके बारे में मुझे पता चला और मैंने कोशिश की कि इनको जो है इनका मनोबल बढ़ाया जाए, इनको आगे इस स्केच स्केचिंग जो इनकी कला है उसमें इनको जो है और प्रोत्साहन दिया जाए और जिससे ये लोग हमारे गांव के साथ साथ पूरे देश का नाम जो है इंटरनेशनल लेवल तक रोशन कर सकें।
कितनी गर्व की बात है कि आपके गांव में इस तरह के प्रतिभा भी छुपा हुआ था।
ये बहुत बड़ी बात है। ये जो है अम, अमिताभ एक जनरल स्टोर पे बैठता है बेचारा, वहाँ पे जो काम भी करता है, पढ़ाई भी करता है, अपना घर भी चलाता है और उसके साथ साथ अपनी जो प्रतिभा है इसकी उसको भी ये जो ना उस पर भी काम करता है, स्केचिंग भी करता है। और हमने तो जो पेपर पर ही देखी थी स्केचिंग, बट ये अंडे पर और ऐसी ऐसी अलग अलग चीज़ों पर जिस जो वाकई में कोई आम आदमी नहीं कर सकता, ये गॉड गिफ्टेड ही होती है। और ये भाई ऐसा करता है, मुझे बहुत खुशी होती है और मैं इनका जो है ना हर तरीके से इन लोगों के साथ खड़ा हूँ और चाहूँगा कि ये जो है बहुत आगे तक जाए।
ठीक।